Students, welcome to my channel English with MANISH NEMA SIR. आज हम इस वीडियो में क्लास 12th की पोयम Aunt Jennifer's Tigers, जो कि आपकी flamingo बुक की अंतिम कविता है, एड्रियन रिच के द्वारा लिखी गई कविता को पढ़ेंगे। हम इस कविता की समरी और क्वेश्चन आंसर्स को जानेंगे। 2024 की MP BOARD की परीक्षा के हिसाब से यह पोयम बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। आपको 2 नंबर का प्रश्न पोयम से आएगा और 3 नंबर का आपको Central Idea इस कविता का हो सकता है संभावित मिले। चलिए शुरू करते हैं। Poem 6 Aunt Jennifer's Tiger by Adrienne Rich, summary देखते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। This is very beautiful and melodious poem. आप किसी भी कविता की समरी लिखें तो आप ये लाइन जरूर लिख दें कि यह एक सुंदर और मेलोडियस का मतलब होता है कर्णप्रिय, यह सुंदर और कर्णप्रिय कविता है। The poet Adrienne Rich is a feminist and she addresses the difficulties of a married woman named Aunt Jennifer. जो एड्रियन रिच हैं वो एक फेमिनिस्ट हैं और वह इस कविता में संबोधित करती हैं, बताती हैं द डिफ़िकल्टीज यानी कठिनाइयों को ऑफ अ मैरिड वुमेन, एक शादीशुदा महिला की, नेम्ड जिसका नाम उन्होंने काल्पनिक बताया है Aunt Jennifer. She spends good amount of time in embroidering panel of tigers <coughs> prancing across the screen. वो अपना ज़्यादा से ज़्यादा समय जो है वो बिताती हैं एम्ब्रॉयडरी करने में, एक पैनल पर, एक कपड़े पर, जिस पर वे टाइगर्स बना रही हैं जो उछल रहे हैं पूरे स्क्रीन पर, जो स्क्रीन मतलब जो कपड़ा है उस पर। The tigers are fearless creatures pacing elegantly and majestically. और जो टाइगर्स हैं जो बना रही हैं Aunt Jennifer tiger, Aunt Jennifer कपड़े पर, वो टाइगर बिना भय के <coughs> बिना भय के क्रिएचर्स यानी प्राणी हैं, पेसिंग यानी चल रहे हैं, एलिगेंटली शानदार तरीके से, एंड मैजेस्टिकली यानी शाही तरीके से उस कपड़े पर ऐसा प्रतीत हो रहा है। They symbolize the spirit of freedom, और ये प्रतीक हैं ठीक स्वतंत्रता की भावना का। Aunt is a victim of male chauvinism. Chauvinism होता है मेल डोमिनेशन। जब पुरुष प्रधान समाज होता है तो उस समय के, अ, समय को सेवेनिज्म के नाम से बताया गया है। तो aunt is a victim of male chauvinism. तो आंट जो हैं वो पीड़ित हैं पुरुष, अ, डोमिनेशन से। शी स्पेंड्स, यहाँ पर उनके हस्बैंड से, she spends her life in fear, वो बिताती हैं अपना जीवन भय में। But she embroiders on the panel the fearless tigers, परंतु वे बना रही हैं बिल्कुल पैनल पर जो कपड़े पर हैं एम्ब्रॉयडरी कर रही हैं उससे वो फियरलेस टाइगर्स को बना रही हैं। टू एक्सप्रेस यानी व्यक्त करने के लिए her secret longing for a life of freedom, एक गुप्त छुपी हुई इच्छा जो उनकी है स्वतंत्रता की अपने जीवन में, एंड कॉन्फिडेंस और साहस की। Even her death does not end the problem, वो कहती हैं कि मैं मर भी जाऊंगी लेकिन ये प्रॉब्लम खत्म नहीं होगी, एंड टॉर्चर और ये पीड़ा खत्म नहीं होगी, प्रताड़ना खत्म नहीं होगी। Which a married women experiences, जो एक विवाहित महिला अनुभव करती है। ये समरी है आपकी एड्रियन रिच के द्वारा लिखी गई poet, poem aunt Jennifer's tiger की। इसे आप बहुत अच्छे से याद करें, 3 नंबर का क्वेश्चन समरी में मिल सकता है। चलिए आगे चलते हैं इस कविता के प्रश्न उत्तर पर। पहला प्रश्न इस कविता का बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जो है how the denizens and chivalric add to our understanding of the tiger's attitude. जब कविता शुरू होती है तो पहली लाइन में डेनिजेंस और सिवारलिक, इसे चिवारलिक ना पढ़ें, ये सिवारलिक है जो कहलाता है मेल डोमिनेशन। जब पुरुष प्रधान होता है समाज में तो उसे सिवारलिक टर्म से बताया जाता है। तो ये दो शब्द ऐड किए गए हैं ठीक टाइगर्स के एटीट्यूड से, तो आप बताइए कैसे। Denizens means that the tigers are proud of their home. यहाँ डेनी-, डेनिजेंस का मतलब है कविता में कि जो टाइगर हैं उन्हें अपने घर पर बड़ा गर्व है, और उनका घर क्या है, जंगल, क्योंकि वहाँ पूरी तरह उन्हें स्वतंत्रता है। Chivalric shows that they have majestic position like knights in the jungle. और सिवारलिक शब्द बता रहा है कि उनकी बड़ी शानदार स्थिति है नाइट यानी राजाओं की तरह, कहाँ पर, जंगल में। ये दोनों शब्दों का मतलब है, इसे अच्छे से याद करिए। ये कविता का पहला प्रश्न है, अत्यंत महत्वपूर्ण है 2024 में MP BOARD में। हर कविता का पहला प्रश्न इंपॉर्टेंट होता है, सभी छात्र पहला पहला प्रश्न तो जरूर याद कर लें। Question number 2, why do you think Aunt Jennifer's hands are fluttering through her wool in the second? इससे in the second stanza, why is she finding the needle so hard to pull? तो आप कैसे बता, क्या, क्या मानते, क्यों मानते हैं कि आंट जेनिफर के हाथ कांप रहे हैं जब वो ऊन को बुन रही हैं सेकंड स्टेंजा में? और <clears throat> why is she finding the needle so hard to pull? और उन्हें जो नीडल है, जो नीडल है वो क्यों इतनी कड़क लग रही है, कठिन लग रही है कि उन्हें उनसे बुनाई करना बड़ा कठिन लग रहा है। She is finding the needle so hard to pull because she is afraid of her husband. तो जब वो नीडल से ऊन को बुन रही हैं तो उनको, अ, बड़ा ही डर लगता, लग रहा है अपने हस्बैंड से। And her fingers are tired of working, और उनकी उंगलियां थक गई हैं ऐसा काम करते करते। All through the her life, अपने जीवन भर उन्होंने जो काम किया है उससे उनकी उंगलियां थक गई हैं और उन्हें वो नीडल भी बड़ी हार्ड लग रही हैं बुनने में।
क्वेश्चन नंबर 3 है, what is suggesting by the image massive weight of uncle's wedding band. 2023 में ये प्रश्न दिया गया था। व्हाट इज सजेस्टिंग, क्या बता रहा है वो इमेज जिसमें massive weight of uncle's wedding band, massive weight यानी भारी भरकम वजन, किसका? अंकल्स वेडिंग बैंड। जब शादी होती तो महिलाओं को एक वेडिंग बैंड पहनाया जाता है, तो ये आंट जेनिफर के पति हैं, उनका वेडिंग बैंड वो पहने हुए हैं और उन्हें वो भारी भरकम लग रहा है। यह इमेज क्या बताती है आपको बताना है। The image massive weight of uncle wedding band is suggested that the bindings and obligations of her marriage are so much. जो बंधन है और जो ऑब्लिगेशंस हैं उनकी मैरिज लाइफ के, वो बड़े ही ज़्यादा हैं। ठीक उस बंधन से, उस बोझ से आंट जेनिफर थक गई हैं, ये बताता है। क्वेश्चन नंबर फाइव, सॉरी फोर होगा, गलत लिख गया है। How does aunt Jennifer expresses her bitterness and anger against male. कैसे आंट जेनिफर व्यक्त करती हैं अपनी कड़वाहट को और क्रोध को, किसके खिलाफ? मेल यानी पुरुष के खिलाफ। सैंपल पेपर 2024 में यह 3 नंबर का प्रश्न दिया गया है। To express her bitterness and anger against male dominance, अपनी कड़वाहट और क्रोध को व्यक्त करने के लिए मेल डोमिनेंस यानी पुरुष प्रधान समाज के प्रति, पुरुष प्रधान के प्रति aunt Jennifer chooses to embroider tigers on the panel. Aunty चुनती हैं एम्ब्रॉयडरी करना टाइगर को पैनल पर। पैनल का अर्थ यहाँ पर है cloth. The nature of tigers symbolizes strength, fearlessness and splendour, which is in sharp contrast to her own meek nature, because of which she has suffered endlessly. The nature of tiger symbolizes, तो टाइगर्स का जो नेचर है वो बताता है स्ट्रेंथ, ताकत को, फियरलेसनेस, निर्भयता को, एंड स्प्लेंडर और शानदार उनकी प्रकृति को बताता है, which is in sharp contrast to her own meek nature, जो कि बिल्कुल विपरीत है जो आंट जेनिफर का मीक नेचर है, बिल्कुल, अ, सीधा साधा नेचर है उसके खिलाफ, because of she has suffered endlessly. कारण क्या है कि because of which she has suffered endlessly, जिससे वो क्या हो चुकी हैं, बिल्कुल पीड़ित हो चुकी हैं बहुत, अ, जोर से। चलिए क्वेश्चन नंबर 6, what does the tiger symbolize in the poem. ये जो क्वेश्चन है ये क्वेश्चन बैंक के हैं, इनको भी आप पढ़िएगा। The tiger symbolises the desire and emotions of aunt Jennifer. क्या बताते हैं टाइगर पोएम में? तो टाइगर प्रतीक है काय का, इच्छाओं का और इमोशंस का, भावनाओं का आंट जेनिफर की, that she could not express, जिसे वे व्यक्त नहीं कर सकती थी, throughout her life in some other way, किसी भी अन्य तरीके से अपने जीवन में वो इसे व्यक्त नहीं कर सकती थी। She is terrified with her chauvinist husband, और वो बड़ी डरी हुई हैं अपने साउनिस्ट हस्बैंड यानी एक पुरुष प्रधान, पुरुष डोमिनेंट कैरेक्टर है उनका हस्बैंड, उनसे। She lives her life under pressure of duties of married life. वो जीती हैं अपनी ज़िंदगी को एक दबाव में और ड्यूटीज़ ऑफ मैरिड लाइफ और जो वैवाहिक जीवन के कर्तव्य होते हैं उनके बोझ तले। क्वेश्चन नंबर सेवन है, what does wedding band stand for? Wedding band क्या बताता है? Wedding band stands for unbreakable bond of marriage. तो वेडिंग बैंड बताता है अनब्रेकेबल, ना टूटने वाला बंधन मैरिज का, शादी का, बिटवीन हस्बैंड एंड वाइफ, जो कि हस्बैंड और वाइफ के बीच में होता है। क्वेश्चन नंबर एट है, what is the result of fluttering? जब उनके हाथ कांप रहे थे तो उसका रिजल्ट क्या हुआ? The result of fluttering is that she gets sad and she finds hard to pull even having the ivory needles. The result of fluttering is that, fluttering के रिजल्ट ये है कि she gets sad, वो निराश हो जाती है, and she finds hard to pull even having the ivory needles, और उन्हें बुनाई करना बड़ा कठिन लगता है, इवन हैविंग, यहाँ तक कि उनके पास आइवरी, आइवरी मतलब हाथी के सफ़ेद दांतों को आइवरी कहते हैं, तो हाथी के सफ़ेद दांतों की नीडल्स जो बहुत ही स्मूथ हैं वो भी उनको बुनाई करने में कठिनाई महसूस करवा रही हैं। Question number nine, why are the tiger not afraid of man? Tiger क्यों डरते नहीं हैं इंसानों से? The tigers are not afraid of man because they are brave, क्योंकि वे बहादुर हैं, स्ट्रांग हैं, फियरलेस हैं, क्योंकि बहादुर हैं, मजबूत हैं, निर्भय हैं एंड फुल ऑफ कॉन्फिडेंस, और साहस से भरे हुए होते हैं, इसलिए उन्हें इंसानों से डर नहीं लगता। लेकिन आंट जेनिफर अपने आप को ऐसा महसूस नहीं कर रही हैं, इसलिए वो जो पैनल पर है, क्लॉथ पर है, एम्ब्रॉयडरी से वो टाइगर्स को बना रही हैं। Question number ten, why are the tigers called Aunt Jennifer's tiger? Tigers जो बताए गए हैं कविता में, उनको आंट जेनिफर के टाइगर क्यों कहा गया है? The tigers are called aunt, sorry aunt की स्पेलिंग गलत लिख गई है, आप थोड़ा इसे सुधार लीजिएगा। The tigers are called Aunt Jennifer's tiger because they have been created by her by embroidery. तो उनके द्वारा एम्ब्रॉयडरी, एम्ब्रॉयडरी से क्रिएट किए जा रहे हैं, बनाए जा रहे हैं, इसलिए उनको कह दिया गया है पोएम में आंट जेनिफर्स टाइगर। यहाँ पर एंट लिख गया है, आप आंट कर लें, जो ये, ये दिख रहा है यहाँ पर, इसके लिए क्षमा चाहते हैं। चलिए चलिए अब आपको ये सारे दस प्रश्न जो हैं ये मैंने आपको आंट जेनिफर टाइगर से बता दिए हैं। मैं आपको पुनः बता दूं कि जो शुरू के पहले प्रश्न हैं ये पांच, ये बड़े इंपॉर्टेंट प्रश्न हैं और इस कविता से इस साल प्रश्न पूछा जा सकता है, संभावित है MP BOARD में। आप पढ़ाई अच्छे से करें, ध्यान रखें। यदि आपको वीडियो अच्छा लगा है तो आप सब्सक्राइब करें, लाइक करें और कमेंट बॉक्स में अपना मत जरूर दें। धन्यवाद।